ओम सिरी गनेशाय नमा दोस्तो एश्ट्रो समाधान यूट्योब चैनल में आपका हार दिक स्वागत हैं मिथुन राशी वालो आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 7 अगस्त से 21 अगस्त याने कि इन 15 दिनों के आपकी राशी के महाराशी फल्क के बारे में कि आपकी राशी वालों के लिए गिरहनक शत्रों के इसाब से 7 अगस्त से 21 अगस्त याने कि इन 15 दिनों के समय किस प्रकार रहने वाला है शाति-शात इन 15 दिनों में आपको गिरहनक शत्रों के इसाब से किन-किन चीजों से फायदा होगा किन किन चीजों से आपको शाफधान रहना होगा साथ साथ इन पंदरा दिनों में आपकी लोग लाइफ कैसी रहेगी करियर कैसा रहेगा बिजनिस और वैपार कैसा रहेगा और स्वास्त की महत्पपून और सटीक जानकारी से वीडियो में आपको देने वाले हैं वीडियो बहुत महत्पपून हैं सुरू से अंतर तक वीडियो को आप पूरा देखें बिल्कुल भी वीडियो को आप मिस ना करें जब दोस्तों वीडियो का आगे शुरू करें सबसे पहले तो आपसे रिक्वेस्ट करते हैं भगवान भुलेनात के सच्च वक्त वीडियो को लाइक करें सबसे पहले और सच्चे दिल से कमें स्वोक्ष में जै भुलेनात अवश्य लिखें जिससे भगवान भुलेनात का सिर्वाद आपको शीदे प्राप्त हो सके तो चलिए दोस्तों बात करते हैं कैसा रहेगा आपकी राशीवालों के लिए 7 अगस्त से 21 अगस्त याने किन 15 दिनों का यह महत्मापोन समय चलिए शुरू करते हैं दोस्तों यह समय घर परिवार तथा संबंदियों के साथ अच्छा व्यतित होगा अपने संपर्क सूत्रों तथा मित्रों से मेल मुलाकात लावदायक रहेगी कुछ समय से आप अपने व्यक्तितमें और अधिक शकारात्मक बदलाव लाने का प्रैतन कर रहे हैं उससे आपको शमाजिक वे परिवारिक सरहाना भी प्राप्त होगी दोस्तों इस समय आप अपने प्रभाब साली तथा मेठी वानी द्वारा दूसरों पर अपना प्रभाब बना लेंगे लोग आपके व्यक्तितम से प्रभाबित भी रहेंगे घर में महत्पपुन व्यक्ति के आगमन से भी किसी महत्पपुन मुद्दे पर विचार विमर्श भी होगा दोस्तों इस समय आप धन संबंदी कुछ नई नीतियों की योजनाय भी बनाएंगे उसमें सफल भी आप रहेंगे इसलिए प्रियासरत आपको रहना आवशक है दोस्तों परिवारिक शुवदाओं पर भी खर्च होगा किसी नजदी की मित्र के यहां धर्मिक समारों में जाने का भी आपको अबसर भी मिलेगा जा दोस्तों इस समय निवेस संबंदी गतिविद्यों पर समय व्यतित होगा और काफी हद तक सफलता भी प्राप्थ होगी दोस्तों साथी साथ घर्चों की अधिक्ता रहेगी परन्तु आयके साधन भी बने रहने से दिक्त आपको महसूस नहीं होगी दोस्तों इस समय अचानक ही किसी अंजान व्यति से मुलाकात होगी और आपके लिए बहुती फायदेबंद भी रहेगी अगर कोई प्रापर्टी बेचने संबंदित योजना बन रही है तो उस पर ध्यान आप केंद्रित रखें दोस्तों मिध्यार्ती अपनी पढ़ाई के प्रती पूर्ण एकागर चित रहेंगे दोस्तों साथी साथ यह समय अपने कारे के प्रती पूर्ण रूप से आप समिर्पित रहें दोस्तो इस समय ग्रहक इस्तितियां आपके लिए उचित भाग्या का निर्मान कर रही हैं इसलिए इनका आप सद्यूब्योग करें कोई परिवारिक धर्मिक भोजन संबंदित योजना भी बनेगी जो आपके लिए पहुती फायदेबंद साबित होगी परन्तु दोस्तो किसी अंजान व्यक्ति से कोई पहत्पपूर्ण बातचीत या काम करने से पहले उसके बारे में अच्छी तरह विचार विमर्स तता जांच पड़ताल आप अवश्य करें छोटी सी लापरवाही से आपके साथ धोका दड़ी हो सकती हैं थोड़ा सावधान दोस्तो इस समय कभी कभी आत्म केंद्रित होने तता एहम की भावना रखने से आपसी बातचीत में कुछ वाद विवाद होने की भी इस्तिती बन रही हैं दोस्तो अपने इन गुणों का आप शकारात्मक रूप में उप्योग करें तो बहतर पलणाम आपको प्राप्थ हो दोस्तो यह समय अत्यादिक खर्चों की वजए से आपका बजट भी बिगड़ सकता है इसका अवश्य आप ध्यान रखें घर के किसी व्यक्ति के स्वास्त को लेकर कुछ चिंता रहेगी अपने व्यस्ततम समय में से कुछ समय उनकी देख बाहल के लिए भी आप अवश्य दोस्तो कुछ समय परिवारिक तता सामाजिक गति विदियो में भी आप व्यतित करें ज़्यादा आत्म केंद्रित होना आपके संबंदों में खटास उत्पन कर सकता है अपने वहवार में लचीलापन बना कर रखना आपके लिए अतियावश्क है ज़्या दोस्तो इस समय क किसी वरिष्ट सदस्य के स्वास्त को लेकर जरा से भी लापरवाई आप ना बढ़तें दोस्तो कोट से संबंदित कोई मामला अभी उलज सकता है इसलिए किसी योग्य व्यक्ति से आप सला अवश्य लें दोस्तो मन में कुछ नकारात्मक विचार भी उत्पन हो सकते हैं इ कांत में बैटकर आतम चिंतन भी आप अवश्य करें तो आपके लिए लाब प्रद रहेगा दोस्तो अब बात करें लव लाइफ के नजरिये से तो पती पतनी का आपसी सयोग घर परिवार की विवस्ता को उचित तता खुस नुमा बना कर रखेगा प्रेम संबंद मरियाद दोस्तो परिवार तता विवस्ता के बीच उचित शामांजस बना कर रखने से दोनों तरफ सुकून वरा वातावन रहेगा प्रेम संबंदों में भी प्रेगण ताएगी दोस्तो बात करें आपके करियर और वेवस्ता की तो अभी वेवस्ता के गति विदियो में किसी भी प्रकार के परिवर्तन करने की आप चेश्टा ना करें जैसा वरत्मान में चल रहा हैं उस पर ही आप ध्यान केंदरित रखें डोकरी पेशा लोगों को अपना काम बहुती अधिक ध्यान पूर्वक करने की आवश्टा है दोस्तो यह समय अपनी रुक्वी पेमेंट कलेक्ट करने तथा आर्थिक इस्तितियों को मजबूत करने पर आप ध्यान केंदरित रखें दोस्तो आपको काफी हद तक सफलता भी प्राप्त होगी दोस्तो नोकरी पेशा वेक्तियों को कोई इस्थान परिवर्तन संबंदी सूचना भी मिलने की संभाव ना है दोस्तो यह समय वैवसाय में आंत्रिक सुधार या इस्थान में कुस बदलाव लाने की आवश सकता है और ऐसा करना आपके लिए लाबदायक सावित होगा ओफिस के माहूल में राजनीती जैसी गतिविदियां हो सकती हैं इसलिए आप थोड़ा सावधान रहें दोस्तो कारेशित्र में किसी प्रभावसाली व्यक्ति का योगदान आपके लिए व्यवसाय संबंदी कु कारी शेवारत व्यक्तियों को भी अपने कारे में उचित योगदान देने से उच अधिकारियों की सरहना भी प्राप्त होगी जिससे उनको काफी खुसी का अनबब होगा तोस्तों यह समय मार्केटिंग तथा मीडिया से संबंदित सभी काम सुचारू रूप से संपन होते हुए जाएंगे इसलिए पूर्ण रूप से इन कारेयों के प्रती प्रियास रत रहें आर्थिक इस्तिती भी बहतर रहेगी नौकरी पेशा व्यक्तियों का भी ओफिस का वातावरन शांती पूर्ण रहेगा वैवसाइक गतिवीदियों के प्रती अपना आप पूरा ध्या किसी के समक्ष आप जाहिर ना करें क्योंकि आपके साथ चीटिंग हो सकती हैं सावधान रहें दोस्तों बात करें आपके स्वास्त के नजरिये से तो स्वास्त इस समय आपका ठीक रहेगा परन्तु खान पान और दिंचरिया सयमित रखना आपके लिए अतियावशक है दोस योग पर भी आप कुछ समय वहतीत करें तो आपके स्वास्त के लिए पहुती अच्छा रहेगा या दोस्तों अपने खान पान पर भी आप विशेश रूप से ध्यान दें और नियमित आप योग करें प्रणयाम करें स्वस्त रहें